हाई फ्र Dallas मैं ताहिर आपकांगा चैनल ताहिर बर्ठ लबर में आप समय का बहुत बहुत तो आज बात करेंगे हम बज़वी प्रड़ट के कलोनी के बारे में ठीक है फ्रेंट के मन में ये सवाल रुकता है कि भाई हम अपना बर्ट कितने वरे कलोनी में पालना स्टार्ट करें तो फ्रेंट ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो इक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें तो चलिए अब इस टोपिक पर बात करते हैं तो फ्रेंट अगर आप ज्यादा बर्ट से स्टार्ट कर रहे हैं तो उसकी कम से कम लंबाई चोड़ी चार भाई पॉंच या पॉंच भाई छे का रहना चाहिए ठीक है प्रेंट इससे ये फायदा होगा कि आप कलोनी के अंदर जा सकते हैं अपना बजरी पर्यट को हैंडी कर सकते हैं बहुतसी बात है जो आप उसके अंदर जागें पर सकते हैं खीक वे और इपनी बड़ी कनूने में जब आप शोड़ेंगे तो उसको बहुती अच्छी तरीचे से उसको उठने मिलेगा उसके अंदर अच्छा तो आप इस चीज़ का फ्याल रखो और उसमें ये फाइदा है कि अगर एक बट्स मुटिंग कर लिया तो उसके पीछे सारे बट्स मुटिंग कर देते हैं और चीज़ा खिताना टार हैं तुझ जब मैं स्टार्ट किया था एक जोड़ा से च्छोटा के पादया था कि ज包कर कर लिज़ा जादकाना चूर्णाय जैक का नींदया है में इसलिए आशके साथ जीज़ा उसनौट कर रहा हän जो में कलोनी मेरे पशी आप का कॉलोनी और बेख गलुए हैं है और ब्रॉ। हेलती है। और ऑब क्लार निकलना स्टार्ट हो गया है इसमें कोई दिक्त नहीं है है यह से और केजेस के अंदर ये फाइदा है कि वो सेपरेट रहते हैं और उसको मीटिंग करने में कोई डिस्टप नहीं है कलोनी में एक छोटा नुकसान ये भी है कि वहाँ पर जब मीटिंग होता है फरस्ट मीटिंग तो बहुत परिशान करते हैं एक दूसरे को तो ये चीज कलोनी में छोटा सा नुकसान है लेगिन फिर माद में सेट हो जाते हैं और केजेस के अंदर ये फायदा है कि जब मीटिंग करते हैं बट्स तो उनको कोई डिस्टप करने वाले नहीं होते हैं तो ये केजेस और कलोनी का फायदा नुकसान है ठीक अबरें तो अपने बट्स का ख्याल रखिये फिर मिलते हैं नेक्स्ट विडियों में